हेलो, इस वीडियो में हम एग्जैक्ट फंक्शन के बारे में जानेंगे और फाइंड फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे करेंगे एग्जैक्ट फंक्शन। एग्जैक्ट फंक्शन जो होता है, दो सेल में जो टेक्स्ट होता है उसको कंपेयर करता है। अगर उन दोनों टेक्स्ट एक दूसरे से मैच करते हैं तब तो ये रिजल्ट देगा हमें ट्रू। अगर दोनों टेक्स्ट एक दूसरे से मैच नहीं करते हैं तो ये रिजल्ट देगा हमें फॉल्स। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे। तो ये ए कॉलम में हमने यहाँ पे बॉबी लिखा हुआ है, शशि लिखा हुआ है, आलोक लिखा हुआ है, प्रॉपर केस लिखा हुआ है और बी में भी हमने इसको सेम लिखा हुआ है। तो इसमें ये कंपेयर करेगा ए थ्री वैल्यू को और यहाँ पे बी थ्री वैल्यू को। ये भी बॉबी है, ये भी बॉबी है, इनको कंपेयर करेगा। अगर ये सही है, यहाँ पे हमने एग्जैक्ट वैल्यू भरी हुई है तो ये हमें रिजल्ट में ट्रू शो करेगा। अगर यहाँ पे हमने वैल्यू एग्जैक्ट नहीं भरी हुई है तो ये रिजल्ट में हमें फॉल्स शो करेगा। ये देखो, इसको देखने के लिए यहाँ पे ये जो बॉबी लिखा हुआ है हमने, ये अपर केस में लिखा हुआ है और ये जो बॉबी लिखा हुआ है हमने, ये फर्स्ट जो है बी जो है कैपिटल में है, ओ जो है ये स्मॉल में है, बी भी स्मॉल में है और वाई भी स्मॉल में। तो इसको ये जब कंपेयर करके देगा तो यहाँ पे रिजल्ट हमें शो करेगा फॉल्स। तो यहाँ पे हम एग्जैक्ट फंक्शन यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे exact formula यूज़ करेंगे। यहाँ पे एग्जैक्ट लिखेंगे, ये देखो एग्जैक्ट यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे एग्जैक्ट पे डबल क्लिक करेंगे, ये एग्जैक्ट यहाँ पे आ गया। अब किसको कंपेयर करना है हमने, ये देखो टेक्स्ट वन, तो टेक्स्ट वन हम इसको लेंगे, ये बॉबी लिखा हुआ है ए थ्री ये, तो इसके ऊपर क्लिक किया, ये देखो ये टेक्स्ट वन आ गया। टेक्स्ट वन ये हमने यहाँ पे लिखा ए थ्री, इसके बाद कॉमा लगाएंगे, ये कॉमा लगाया। कॉमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है टेक्स्ट टू, तो टेक्स्ट टू में हमने किसको कंपेयर करना है, ए थ्री को बी थ्री के साथ कंपेयर करना है। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, इसके ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पे ये बी थ्री आ जाएगा। तो ये दो वैल्यूज़ को हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे, ये देखो ए थ्री और ये बी थ्री। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट बंद है तो हम यहाँ पे ब्रैकेट बंद करेंगे और यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो जब हमने यहाँ पे एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये रिज़ल्ट हमें आ गया फॉल्स। अब हम इन सभी का रिज़ल्ट देखना चाहते हैं कि ये ये जो नीचे हैं जैसे शशि है, आलोक है, प्रॉपर केस, इनका रिज़ल्ट क्या है। तो इसको चेक करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे। ये ड्रैग किया तो ये देखो यहाँ पे रिज़ल्ट में सारा यहाँ पे फॉल्स आ गया। अब हम यहाँ पे इसको देखेंगे और इसको सही करेंगे। तो ये देखो बॉबी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये भी बॉबी है, इसको यहाँ पे देखेंगे तो ये जो बॉबी है ये सारा यहाँ पे अपर केस में है। तो यहाँ पे ये जो बॉबी लिखा हुआ है, ये जो बी है ये अपर केस में है, लेकिन ओ बी वाई यहाँ पे लिखा हुआ है ये स्मॉल केस में है। तो इसको हम सारे को अपर केस में करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो है अपर केस में लिखेंगे ओ बी वाई, ये देखो ये लिखा। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे रिजल्ट पे ट्रू हो जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे रिजल्ट जो है ये ट्रू हो गया। इसके बाद आगे हम ये गलती देखेंगे कि कहाँ पे हमने गलती की हुई है। तो ये देखो S H A S H I ये तो सही है, यहाँ पे ये शशि की स्पेलिंग। इसके बाद S H A S H E यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे हम आई करेंगे। ये देखो यहाँ पे आई करेंगे और आई को हमने यहाँ पे कैपिटल लेटर में लिखा, आई आ गया। इसके बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ट्रू हो जाएगा। ये देखो रिजल्ट जो है यहाँ पे एंटर प्रेस किया, यहाँ पे रिजल्ट आ गया ट्रू। इसके बाद अगला चेक करेंगे आलोक, ये नेम लिखा हुआ है आलोक। तो यहाँ पे ए जो है ये कैपिटल लेटर में है, लेकिन यहाँ पे स्मॉल लेटर में है। इसको हम क्या करेंगे, इसको कैपिटल में करेंगे। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये भी सही है, ये भी सही है, यहाँ पे ट्रू हो जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ट्रू आ गया। इसके बाद अगले को चेक करेंगे, ये भी हमने प्रॉपर केस लिखा हुआ है, ये भी प्रॉपर केस, लेकिन यहाँ पे जो रिजल्ट है ये फॉल्स है। तो कहाँ पे हमने गलती की हुई है इसको देखेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर, इसके बाद केस, तो यहाँ पे सी जो है कैपिटल लेटर में है, तो यहाँ भी हम सी को कैपिटल लेटर में करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे सी को मिटाया और इसको कैपिटल लेटर में लिखा। अब जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ट्रू हो जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे ये ट्रू हो गया। तो इस तरह से एग्जैक्ट फंक्शन के द्वारा हम ये चेक कर सकते हैं कि ये जो दो सेल्स में वैल्यू लिखी हुई है ये यहाँ पे ट्रू है या फॉल्स है, इसको हम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके बाद आगे करेंगे फाइंड फंक्शन। तो फाइंड फंक्शन का यूज़ हम एक्सेल में टेक्स्ट से लेटर की पोजीशन को फाइंड करने के लिए करते हैं। तो ये देखो यहाँ पे हमने टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये मेरे चैनल का नाम है यहाँ पे ysgyantech। यहाँ पे ये लेटर लिखे हुए हैं Y G N E H T, तो ये लेटर लिखे हुए हैं। अब इनकी पोजीशन यहाँ पे हमने बतानी है कि इनकी पोजीशन कौन सी है। तो ये देखो यहाँ पे Y ये लेटर है, Y की पोजीशन कौन सी है यहाँ पे, तो Y की पोजीशन यहाँ पे चेक करेंगे। तो इस पोजीशन को चेक करने के लिए हम यहाँ पे find formula यूज़ करेंगे। तो find formula यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे फाइंड, ये फाइंड लिखा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। ये डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया हुआ है फाइंड टेक्स्ट। तो फाइंड टेक्स्ट पे हमने क्या करना है, ये टेक्स्ट इसको फाइंड करना है, ये बी थ्री इसको फाइंड करना है, यहाँ पे क्लिक किया, बी थ्री यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे फिर यहाँ पे कोमा लगाया हुआ है, ये देखो कोमा है, फाइंड टेक्स्ट के बाद कोमा है, यहाँ पे कोमा लगाया। कोमा लगाने के बाद ये जो वाई है कहाँ से फाइंड करना है, हमने यहाँ से फाइंड करना है ysgyan tech से। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए थ्री, यहाँ से फाइंड करना है। ये लिखने के बाद हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे तो y किस पोजीशन पे है उसको यहाँ पे हमें फाइंड करके दे देगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे वन आ गया। तो वन जो है y की जो पोजीशन है फर्स्ट पोजीशन पे है, ये देखो y यहाँ पे लिखा हुआ है, ये फर्स्ट पोजीशन पे है। अब सभी का ये g कहाँ पे है ये सभी को चेक करेंगे तो इसको नीचे यहाँ पे ड्रैग करेंगे, ये ड्रैग किया तो ये देखो सभी की पोजीशन यहाँ पे आ गई। G कहाँ पे है, ये देखो यहाँ पे ysgyantech, यहाँ पे G कहाँ पे है वन टू थ्री, यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे है तो G यहाँ पे थ्री आ गया, ये थर्ड पोजीशन पे है। इसके बाद N कहाँ पे है, ये देखो यहाँ से काउंटिंग करेंगे one two three four five six, ये देखो एन सिक्स पोजीशन पे है तो यहाँ पे सिक्स आ गया। इसके बाद ई, ई किस पोजीशन पे है, ये देखो one two three four five six. इसके बाद ये बीच में स्पेस है तो इसको भी ये काउंट करेगा, तो ये देखो सेवन एट और ये नाइन, ई जो है ये नाइन पोजीशन पे है। इसके बाद अगले को चेक करेगा एच, ये किस पोजीशन पे है, तो ये देखो एच यहाँ पे one two three four five six और ये स्पेस सेवन, इसके बाद ये एट नाइन टेन और ये इलेवन पोजीशन पे है तो यहाँ पे इलेवन आ गया। इसके बाद ये देखो यहाँ पे ये जो y है ये तो बता दिया कि ये फर्स्ट पोजीशन पे है, लेकिन ये एक और y यहाँ पे आगे दिया गया है, हम इसकी पोजीशन चेक करना चाहते हैं। तो इसकी पोजीशन को चेक करने के लिए हम फार्मूला में थोड़ी सी चेंजिंग करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो ये फार्मूला यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ये जो फार्मूला है ये फर्स्ट पोजीशन से काउंटिंग करता है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेकंड यहाँ पे लेटर से काउंटिंग करेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या करना है, ये बी थ्री ए थ्री, इसके बाद कोमा लगा के, ये कोमा लगाया, यहाँ पे हमने टू लिखना है कि ये जो काउंटिंग यहाँ पे करे इस पोजीशन से करे, एस से, यहाँ पे एस है, यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे टू।
ये टू लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये देखो अगले वाई की पोजीशन यहाँ पे आ गई। ये देखो फोर, तो ये फोर पोजीशन, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ पोजीशन पे है, तो ये फोर यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से फाइंड फंक्शन के द्वारा हम टेक्स्ट से लेटर की पोजीशन को फाइंड कर सकते हैं कि कौन सा लेटर किस पोजीशन पे है। तो इस वीडियो में हमने एग्जैक्ट फंक्शन के बारे में और फाइंड फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।